हलो फ्रेंट्स मैं सोनी शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूं अपने यूटूब चैनल पर देखिए आज की वीडियो उन सभी पैरंट्स के लिए है जिन भी पैरंट्स के बच्चों का नाम फर्स लिस्ट में नहीं आया है और कहीं न कहीं वो सभी पैरंट्स बहुत ही टें पास्टियर भी फॉर्म भरा था और इस साल भी भरा है और बहुत से पैरंट्स जोनों फर्स टाइम यह फॉर्म भरा था तो मैं आप सभी से कहना चाहूंगे कि देखिए आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है यह फॉर्म एक आपके पास जरिया होता है अपने बच बच्चों के लिए तयार होंगे और अपने बच्चों के अड्मिशन करवाएंगे ही करवाएंगे चाहे सरकारी स्कूल हो या प्राइबट स्कूल हो आप अपनी छमता के हिसाब से अपने बच्चों के लिए अच्छा ही सोचेंगे एक अच्छे स्कूल में ही अपने बच् करिएगा और मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर आप दिल्ली के अंदर रह रहे हैं और दिल्ली के प्राइबट के स्कूल में आप अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए इस कटेगरी में सोच रहे हैं तो देखिए आप सेकंड क्लास थर्ड क्लास फॉर्ट फिफ सिक्स स नाइंथ क्लास तक अपने बच्चे का जो फॉर्म भड़ना है यह ट्राइ कर सकते हैं अगर आप EWS के अंदर आते हैं तो और इसके जानकारी भी मेरे चैनल पर आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी कि कब यह फॉर्म निकलते हैं और कैसे आपको यह फॉर्म भड़ना है और आज मैं आप सभी parents के लिए especially यह वीडियो बना रही हूं क्योंकि देखिए आप इसे बहुत से ऐसे parents हैं जो मुझे बार-बार comment करके एक सवाल पूछे है कि मैं second list आएगी कि नहीं आएगी और क्या हमें second list का wait करना चाहिए अगर हम second list का wait करते हैं तो list कब तक आएग इतने time तक तो हमारे बच्चों का admission भी कहीं नहीं आएगा अगर हम second list का wait करने के लिए बैट गए तो देखिए बहुत बड़ा confusion है और बहुत से parents है जो इस सवाल को लेकर बहुत confusion है और होना भी चाहिए क्योंकि देखिए जैसा कि आप सभी को पता है कि जो second list है अभी कोई भी notification नहीं आया है और जब तक first list के admission complete नहीं होते तब तक कोई भी circular video की तरफ से जारी नहीं होगा क्योंकि second list तभी आती है जब कोई seat किसी reason की वज़े से vacant रह जाती है और उस seat को fill करने के लिए ही second list को निकाला जाता है और उन बच्चों को prefer किया जाता है जो बच्चे पीछे रह चुके हैं serial wise तो देखिए second list कब तक निकलेगी ये बिल्कुल भी कुछ नहीं कहा जा सकता है और ये पूरी तरह से DOE के जो admission पर करिया है उस पर depend करता है जैसे कि आप सभी को पता है कि time से ही ये form निकले थे और time से ही lucky draw भी निकल चुका है और admission की जो date है वो भी पहुत ही अच्छे timing तक रखी गई है last date 31 मास 2023 क्योंकि जैसे ही 31 मास 2023 तक बच्चों का admission होगा first year second April से बच्चे class लेना start कर देंगे तो time से ही सारी चीज़े हो रही है इस बार तो second list भी मुझे लगता है कि time से ही निकलेगा maybe आपकी जो second list है अप्रेल या मई के बीच में निकल जाए बट अभी कुछ भी नहीं का जा सकता है जब तक circular नहीं आता है अब देखिए वो parents जिने tension है कि अगर हम second list का wait करते हैं तो हमारे बच्चों का admission बीच के session में कैसे होगा किसी school में हम क्या करे हम second list का wait करे या ना करे देखिए मेरे according second list जब भी निकलेगी वो बहुत ही कम seats के उपर निकलती है और क्योंकि जो बच्ची हुई seat होती है उसके उपर बच्चों को prefer किया जाता है उसके उपर जो बच्चे को admission लिया जाता है तो बहुत ही कम seat बच्चती है तो सभी का नाम तो उसमें नहीं आ सकता है तो मैं आप सभी से कहना चाहूंगे कि अगर आप किसी स्कूल में सोचकर बैठे हैं कि आपको अपने बच्चे का admission इस school में करवाना है आप बे फिकर होके उस school में अपने बच्चे का admission करवा लीजिए चाहे वो सरकारी school हो या private school हो कोई भी school हो उसमें आप अपने टेगरी के अड्मिशन्स हैं वो तो लेंगे ही लेंगे बट आपका नाम अगर किसी बच्चे का नाम सेकंड लिस्ट में आ जाता है तो उस केस में देखें आपको स्कूल से पहले ही बात करके रखना पड़ेगा कि इस तरह से हमने फॉर्म भरा था और फर्स लिस्ट में हमार स्कूल वाले आपसे जितना कॉपरेट कर पाएंगे आपसे जरूर करेंगे और गॉर्मेंट स्कूल पे अगर आप अपने बच्चे को डालना चाते हैं तो बेफिकर डालिए क्योंकि वहाँ पे कोई फीस आपकी लगनी नहीं है अगर गॉर्मेंट स्कूल में भी आपके ब पढ़ाई का क्या होगा तो देखिया आपको अपने बच्चे की पढ़ाई को नुकसान नहीं करना है जिस भी स्कूल में आपने बच्चे का अडमिशन करवाने के लिए उस स्कूल में आप बेफिकर होके अडमिशन करवाईए अगर सेकंड लिस्ट में आपके बच्चे का नाम आता है तो वहां से निकाल कर आप उस स्कूल में अपने बच्चे को डाल सकते हैं थोड़ा बहुत आपके बच्चों का लॉस तो होगा ही बट एक बार प्रमारेंटली जब आपका बच्चा एक स्कूल में फिक्स हो जाएगा तो उसकी पढ़ाई का जो रूटीन है वो स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा और इस वीडियो को शेर करना बिलकुल भी मत भूलेगा क्योंकि आपकी एक चोटी सी जानकारी किसी का पूरा जीवन बदल सकती है थैंक्यू सो मच मिलते हैं अपने कि एडियो में